इसकी ब्यूटी यह है कि इसमें शॉर्ट क्वेशन और लॉंग के पेर कंप्रीट होगा चैप्र नुबर वन के साथ दोनों पॉसिबिलिटी मजूद होती है बोर्ड में कट इसमें चैप्र आज के लेक्ष्यर और इसकी ब Sweet जो है वहrot पोजिशन है और रुख नवर सेकंट है और इसका फॉर्ट पार्ट होई का फैस टूर्ड नकि कि आज के लेक्षट में हम आपको चॉइश्ट पर के बारें में अब्रीप करेंगे ऑप्र previous years में इसको नहीं रीट किया there is a synthetic division synthetic divisions के लिए आप सबसे पहले आपको थोड़ा सा मैं एक और method जो हम methods बलके not a method method जो हम कर चुके हैं मैं briefing देना चाहता हूँ ताकि आपका interest 12 हो आप exercise 2.6 page number 38 open कीजिए उसमें question number 1 का part 1 है उपर देखें के by synthetic divisions आपने remainder और coefficient find out करना है clear इसमें देखें आपको question है x square plus 7x plus 1 और उसको linear जो है वो divide कर रही है x plus 1 तो आपने quotient और remainder find out करना है by synthetic division synthetic division का भी concept में आपको देने लगा इससे पहले जूनियर classes में x square plus 7x plus 1 को आप simple division method से करते थे तो x square plus 1 x square plus 7x plus 1 यह divisors divisors और dividends आपके सामने मजूद है आप इससे multiply करते थे करते करते हैं इसको डिवियंस में लेके आपके x x x square into 1 यांकि यह method वो आपने किया होगा थोड़ी अपनी memories को use कीचेगा sign change करते थे करते जब आप last में रह जाता था तो वो remainder के लागता था यानिके यह minus 5 हो गया और x plus 6 जो है that is set to be a quotient यह सिखाया गया था but this method is simple division method इसके बाद आपने 9th class में remainder theorems कहा उसे पढ़ा सीखा but उसका questions आपने find out नहीं कर सकते थे यह उसका drawback था इसी तरह गर या तो पी x आप polynomial लेते linear को आप zero feed करते उसकी root निकालते या x की value को fix करते there is a x equal to minus 1 और जहां जहां x आप आप minus 1 feed करते और answer आता है तो that's one is a remainder यह तमाम चीज़ें मैं इसलिए आपको previous classes में लेके आ रहा हूँ यह दोनों method आपने किये हुए है इसमें question find out नहीं हो सकता था अब synthetic region देखिएगा कि synthetic region को कैसे आपने करना है एक स्केल प्लस 7 x प्लस 1 सबसे पहले आपने polynomial को आपने descending order में लेकि आना है variable power 2 variable power 1 variable power 0 already in descending order पिर आपने के coefficient pick करने है एक स्केल का coefficient है one यहां को नजर नहीं आ रहा रहा रेक्ट अब यहां one लिख लिए पिर एक्स का coefficient आपने लिखना है जो कि आप देख लिए plus seven plus obvious है चाहे लगाए प्लस को चाहे ना लगाए देट जए seven constant जो है वो one है वो यहां आपने मन लिख लेना है फिर आपको इसको इस तरह एक formation ब्लॉक में ले जाए यह क्लियर हो यहां कि हर पॉल्नॉमिल का coefficient जो है वो आपने लिख लिए अगर यहां minus seven होता तो फिर मैं यहां minus seven लिखता यहां plus seven है तो plus मैंने नहीं लिखाया अगर यहां minus one होता तो minus one हो यह पिर आप आले एक्स प्लेस वान जो लीनियर टर्म है उसको आप zero feet करें यानि एक्स प्लेस वान इकवर तो जिरो जैसे कि डिमेंडेस में करते थे x equal to minus one यहां आपने x को minus one fix करें और आपने टिपनीग के लिए तुमाम में ऐसा ही है गोर से देखिएगा आपका समझना बहुत जरूरी है वीडियो को प्लीस लाइक जरूर किया करें और चैनल को शेयर भी कीजिएगा वीडियो जो है दूसरों को अपने फैमिली को अपने रेलिटिप्स को प्लीस जड़ा थोड़ा सा आप इनको जज्जमेंट दें कि हमारा चैनल बहुत ज़्यादा है परमोट करना आपके जमाद ले ना यहां और एनसे आपने फ़ेंग फिर माइनजोें को चैनल फ्रहर पी। refuse को अब भी जैसे यह और यह मैनने कशी तो आपकी मल्स्टिपिकेशन में जाएगी माइनस मॉझ लो पहल यहां लगा दो धित कैसि और माइनस वन इसको एड कर देना यहां के वर्टिकल पुजिशन को एड और पॉजिशन को आपने मुटिपै करना है अब जब इनको एड करेंगे तो सेवन माइनस वन यहां के प्लस इंटो माइनस वन डेज़ शिक्स Allah next time फिट एक first तो आपने मैसे के वैसे पार गया इसको मर्टिपर किया यहां रिखा एड किया अपिर इंको माइनस वन मेट इप्र टी एगां ऑप इनको एड का एड कर रएगा 1 into minus 6 that's a minus 5 अब क्योंकि और डिजिट यहां मजूद नहीं है इसको आप ब्लॉक कर दीज़े इस minus 5 is set to be a remainder यह वो ही remainder है जो आपको पुरानी क्लासिस में previous method नहीं था that's a remainder this one is a set to be a synthetic region अब remainders यहां आप रिखेंगे r into x that is a minus 5 clear अब इनका quotient देखिएगा knocking to x अब जो इसी lane में जो रह गया है उसकी x की power यहां देखिएगा 2 है इसमें जो first coefficient होगा वो x की एक power कम होगा यहांकि x के दिए बजाए यहां आपने x लगाना है यहां के 1 into x now plus 6 अब आइस्था आइस्था एक एक power x की कम करते जाएं यहां x की power 0 है वो लिखने की जुरूरत नहीं है और यहां 1 constant नहीं आप लिखें इसे आप करें इसे इसे आप एक दुफां देखियेगा हुआ हाँ आप नेच्ट पे चलते हैं के सारिये आप जिसे science-change किया करें है science-change करके जैसे जो है वो book में है PTB को मजुद है आप questions को वैसे भी मैं आपको सका लेकिन मेरा मकसद जो है यह देफनेटिली आपकी synthetic divisions के बारे में भी हो जेखते हैं x square plus x square plus 3x plus 2, इसका आपने सबसे पहले क्या देखना है, इनके descending order, x cube है, x square है, x की power 1 है, without x है, that's clear, अब इनके coefficients ले ले, that's a 1, again a 1, this one is a minus 3, and this one is a 2, इनने block कर दीजएगा, यानिके इनको formation में लिया है, straight line, थोड़ा सा gap देखे, आपने से crossing में लिया है, अब क्या करेंगे आप, x plus 2 equal to 0, linear x plus 2 equal to 0, now x equal to 2, अब आपने यहाँ, 2 लगाना है, that's a 2, यह 2 आगया, अब first आपने वैसे के वैसे आपने यहाँ होता है, that's a 1, cross multiply, 2 1 दा 2, state add, cross multiply, 3 to the 6, state आप add कीजएगा, add the 3, again multiply, यहाँ आप देखिएगा, कि जो crossing में है, वो multiplication में आते जाएगे, जब तक कि मैं last term तक ना पहुन जाँ, again 3 to the 6, और इनको add कर दीजएगा, and this one is 8, और 8 जो है, वो इसका remainder है, इसे आपने इस तरह करने लिया है, ब्लॉकर देना है, और यहाँ लिखिएगा, rx equal to 8, एडा, अब आज़ें जी कॉशन्ट की तरफ, एक term कम होगी, जितनी दफ़ा synthetically आप इसे solve करते जाएगे, इसकी एक एक पावर कम होती जाएगी, यहाँ इसकी पावर variable की 3 थी, अब कॉशन्ट यहाँ से start होगा, वो x square से start होगा, अगर यहाँ x power 4 होता, इसका कॉशन्ट जो था x cube होता, यह जहीं में रख लिजएगा, प्रीस, अब 1, 3 और 3 जो है, यह इसके कॉशन्ट के constants हैं, और इसको कैसे coefficients में convert करना है, 1 आपने लिखें, एक पावर यहाँ, जो questions है, उसमें variable की कम कर दीजएगा, यहाँ के एक डिगरी कम कर दीजएगा, यहाँ आजएगा x square, यह प्लस 3, अब x आपने automatically लिखाने हैं, यहाँ एक एक पावर कम करते जाना है, प्लस 3, यहाँ वान आप भी शक्त ना लगाईएगा प्लीज, x square, प्लस 3 x, प्लस 3, that is a quotient, this one is a synthetic, clear हो गया, एक तफ़ आप चेक कर लिजएगा, प्लीज, कि इसको किस तरह आपने करना है, यह two marks हैं, और आपने सिर्फ बास सिर्फ जो है, इसके quotients आपके find out करना है, और remainder, और एक बात याद रखिएगा, अगर यहाँ 0 आ दे, तो इसका मतलद यह है, है, एक सिक्वर्डू तू, यहांके टू इस सेट टू बिए जीरो ओफ दा पॉलिनॉमियल, एक स्क्यू प्लस एक स्केर, प्लस 3, एक स्प्लस 2, इन केस ऑफ रिमेंडर इस जीरो, तो हम इसे जीरो नहीं कह सकते, जीरो पॉलिनॉमियल, क्लेर, एक दबाद एक लिए, प्ल तो खुड़ा सब क्रेक्शन कह लीचेगा, इसमें यह तमाम जो मैंने सिस्टम आपको बताया, यह सरफ आपके इंटरस्ट के लिए था, किस तरह आप एक पार्ट को मैं, जो है, जो है, जो है, मोर देन, वान, टू, तू, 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 फॉर, फाइल, कितने मैथड़ मैथज़ां, वो उसी तरह मैथमेटिक्स, मैथमेटिक शेंस की खुब सूर्ती होती है, तो आपको त्री मैथड़ आगे, अब यह है, कि यहाँ, एक्स के प्लस सेमने एक्स, प्लस वन की बिजाए, वहां, बुक पे आप दोहर करें, पेच निवर 38 पे, वहां, माइनस वन ह सब्सक्राइब, इसको थोड़ा सा, मैं क्रेक्ट करलू, अगर आप माइनस वन डेखें तो फिर यहाँ, आपने माईनस वन लगा देना है, यह माइनस वन आगया, जब आप इसे एड़ करेंगे, तो इस वन इस माइनस वन फर्क कुछ नहीं पढ़ना, और यहाँ, में माइ से में लगा देना बाकि इसको इस वर्क में पढ़ना तो यह डिपेंड करता है कि बाल का समझाने में साइन चेंज हो जें लेकिन आपका अक्सल मक्सद जो था उस संथेटिक रही है लास्ट पे आदें लास्ट पे आएं तो उसी तरह संथेटिक जो है वन इस दा जिरो ऑफ पोलिनोमियल डेट में के रिमेंडर इसका लाजमन जिरो आएगा पहले संथेटिक में देखिएगा इनके बुलीजेगा कॉफिशेंट मैंने डॉक बनाया एक्स क्यूब का कॉफिशेंट वन इसे वोर से देखें बड़ा अच्छा पार्ट है एक्स स्केर का कॉफिशेंट माइनस टू एच एच भी शामिल करना है अब यहां एक्स केर के बाद एक्स होना चाहिए जो कि उसकी पॉजिशन में है लेकिन यहां मजूद नहीं है तो आपने वहां उसका कॉफिशेंट जो है वो जिरो लगा देख लियानके जिस पॉजिशन पे एक्स को डिसेंटिंग ओर्डर में मजूद नहीं है वहां उस जिरो लगाना है लाजमन लगाना है अब इसके बाद है एक्स के बाद कॉंस्टेंट टर्म है 11 यहां 11 है पस यह एक नहीं सीज़ थी हमके मिशाला नेक्स वीडियो पी इसकी बजीद प्रेक्टिस करेंगे इसको सिर्फ आप देख लें सेंथेटिक विए निक बहुत अच्छ इसे वाइसे क्लों मनैसे कि यह वान हम इसे एड कर दें आपकर दिये इसकी फैमिलित कुछ हो माइनस तूह प्लस वान को सिकें समेंट से मुषण यह एज-पलस-1 इस को जीरो में एड्रिज ती ऒ conflicts वान फिर वार्म को इन से मुटिपाइक करें माइनस टू एज प्लस वन यानके तमाब आइडेंटिकल टर्म्स आती जा रही है अब एड़ कीजेगा इनको माइनस टू एज 11 प्लस वन इस वन इसे ट्रियल मैं एक दफक्ति सम्झाने की कोशिश कर रहा हूं कि वन वैसे के वैसे पहले तो आपने देखें यहां वन है यह माइनस टू एज जिडो पॉजिशन पे एक्स है और 11 वन को आपने यहां लिख लिया वन मुटिक्वाइब वन है इसमौ एकर दिएगा माइनस चूरास प्लस one माइनस फू.चल इंके वन से मं ली प्लै करें वही आएगा उनको एडर करें तक भी मोही टर्म आएगी फिर माइन प्लस प्लस वान को वान से मड़ी पाएगे अगेन और रूपीट और अब इसे 11 में कर दे तो इस वन इस दा रूमेंडर नो गिवन कंडिशन गिवन कंडिशन क्या है गिवन कंडिशन यह है कि उन्होंने कह दिया कि वान जो है वो zero of the polynomial है तो इसका मतलब है इसका जो रूमेंडर है वो लाजमन जीरो होना चाहिए तो आप इसको zero कर देएगा implies minus 2H plus 12 equal to zero कंडिशन बात बता दू कि रूमेंडर है वो लाजमन जीरो होगा तो यह zero of the polynomial कलाएगी तो यहां आपने इसकी जीरो लगा दीजेगा minus 2H को उससाइट पर ले जाएग राइट साइट पर यहां 12 को राइट साइट पर ले जाए and this one is the value of H इस तरह के पार्ट जो है इसके chances हैं यहां तो आप में देखें के एक variable find out करना है जब आप एक variables को find out fix करेंगे तो वो two marks का अगर two variables होंगे जैसे के L या M find out करना हो वो four marks का होगा प्लीज वीडियो को like कीजेगा और जो भी आपको चीज अगर समझ नहीं आई है प्लीज उससे मुझे जरूर कमेंट्स कीजेगा stay in touch Allah आफिस